गुट मॉर्णिंग एवरिवन आज हम लोग और गेनिक केमिस्ट्री का क्लास सेकेंड इंट्रोडक्शन क्लास अभी चल रहा है तो जिसमें आज क्या-क्या सीखने वाले तो सबसे पहला molecular formula इसके बाद empirical formula क्या होता है फिर structural formula क्या होता है और bond line structure क्या होता है तो start करते हैं सबसे पहला आपका है molecular formula तो molecular formula किसको कहते हैं तो जैसे आपको कहा जाना कि methane नाम तो सब लोग सुनें 10th class में कि methane का molecular formula बता ही तो molecular formula में होता है कि कोई भी molecule है तो उसमें total number of atoms कितना है exact total number of atoms को represent करता है तो definition में क्या हो गया कि it represents the actual number of combining elements present in the given molecule जैसे आपको हम बोलें कि pentanol का molecular formula बताईए तो उसमें आपको ये पता होना चाहिए कि pentanol में कितना carbon है कितना hydrogen है और कितना oxygen है इसको example से समझते है यहाँ पर देखे एक तरफ आप लिख देजे compound और दूसरे तरफ लिख देजे molecular formula अब जैसे methane आपको कहा गया कि methane का molecular formula बताईए तो ये आपको पता होना चाहिए जैसे आप 5th class में पढ़ते आ रहे हैं कि methane कैसे लिखते हैं मिथेन आप इस तरह से लिखते थी ठीक है तो इसमें है क्या एक carbon है और चार hydrogen है तो इसका molecular formula जो होगा उसको हम कहेंगे CH4 अब CH4 से आपको क्या पता चल रहा है कि इसमें एक carbon है और चार hydrogen है तो यही चीज़त आपको कहा जा रहा था actual number of combining elements present in the given molecule जो molecules दिया हुआ है उसमें actual में exact number of atoms कितना है जैसे एक दूसरा इजाम पर लेते हैं butane अब butane का आपको कहा गया कि molecular formula बताईए तो मेरे ख्यान से alken family में 1 से 10 तक तो आप 9-10 में याद कर लेते हैं नहीं तब butane में कितना carbon होता है चार carbon और hydrogen कितना होता है तो general molecular formula आप जानते हैं cn estubent plus 2 यानि कि इसमें total hydrogen जो होगा वो 10 होगा तो ये जो है butane का molecular formula कहला है butane आप इस तरह से लिख देंगे तो आपको ये पता चलेगा क्या कि इसमें कितना carbon है और कितना hydrogen है अगर आपको मालूम नहीं है तब लेकिन अगर इस तरह से लिखा हुआ है और आप हो कहा जाए कि इसको हम लोग butane कहते हैं तो आप इसमें बता सकते हैं कि carbon का संख्या कितना है और hydrogen का संख्या कितना है एक jet number of elements तो इसमें 4 carbon है और 10 hydrogen है तो इसको हम लोग butane का molecular formula कहेंगे जैसे गुलकोज के भी बारे में आप जानते हैं गुलकोज का formula क्या होता है molecular formula C6H12O6 अब आपको देखे ये लिख दिया गया और आपको नीचे लिख दिया गया कि इसको हम लोग गुलकोज पढ़ते हैं तो आपको समझ में आ गया न कि अच्छा गुलकोज में आपका 6 carbon होता है 12 hydrogen होता है और 6 oxygen होता है तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे गुलकोज का ये molecular formula है जैसे बात कर रहे थे पेंटानॉल तो पेंटानॉल का जो molecular formula होगा C5H12O इसका क्या formula हो जाएगा C5H12O अब आपको यहाँ पी ये कहा गया कि ये पेंटानॉल का molecular formula है तो इसमें आपको पता चला कि carbon कितना है 5 hydrogen कितना है 12 oxygen कितना है 1 ठीक है तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे पेंटानॉल जैसे acetone अब acetone का molecular formula होता है C3H6O तो इस तरह से जब लिखा हुआ है तो आप बता सकते हैं कि इसमें total number of carbon कितना है total number of hydrogen कितना है और total number of oxygen कितना है यहाँ पी total number of carbon कितना हो गया 3, total number of hydrogen कितना हो गया 6 total number of oxygen कितना हो गया 1 जैसे एक example लेते हैं पीरिडीन अब पीरिडीन का molecular formula होता है C5H5N तो पीरिडीन में अगर आप से कोई पूछ दे कि कितना carbon कितना hydrogen कितना nitrogen होता है तो आप क्या बोलेंगे अगर आपको molecular formula पता है C5H5N है तो आप कह सकते हैं कि पीरिडीन में total number of carbon 5 है total number of hydrogen 5 है और total number of nitrogen 1 है इसी में आपका ये तो आपका हो गया molecular formula molecular formula में अगर किसी भी compound का molecular formula दिया हुआ है तो उससे क्या पता चलता है उससे ये पता चलता है exact number of atoms या कह सकते हैं exact number of elements यहां तक complete कर लीजे सब लोग यहां तक complete कर लीजे चले निश्ट में है empirical formula अब empirical formula क्या होता है तो किसी भी molecule का simplest जो ratio होता है उसी को हम लोग empirical formula करते हैं क्या लिखा हुआ है कि it gives simplest ratio of atoms present in the given compound कोई भी compound आपका दिया हुआ है तो उसका सबसे simplest ratio क्या होगा जो सबसे simplest ratio होगा उसी को हम लोग क्या बोलते है empirical formula या कर सकते हैं कि जो सबसे छोटा ratio होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे empirical formula जैसे इसको भी example से समझते हैं एक तरफ आप लिख देजे compound दूसरे तरफ लिख देजे molecular formula और यहां पर लिख देजे empirical formula अब जैसे बात अगर करें एक compound लेते हैं methane अभी आप क्या सीखें कि methane का molecular formula क्या होता है CH4 तो ratio का मतलब आप क्या समझते हैं जैसे यहां पर carbon और hydrogen का ratio आप से पूछा जाए तो आप क्या बोलेंगे 1 is to 4 carbon और hydrogen का अगर आप से ratio पूछा जाए तो आप क्या बोलेंगे 1 is to 4 अब इसका आपको कहा जाए कि simplest ratio बताईए तो simplest ratio पर यहीं कोई भी number जो है common नहीं है तो यह simplest ratio होगा इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपका methane दिया हुआ है तो उसका molecular formula और empirical formula दोनों same होगा क्योंकि यह simplest ratio है जैसे एक दूसरा एक्जाम पर लेते हैं ethin अब ethin का molecular formula क्या होगा 2 carbon और 6 hydrogen अब यहाँ पर देखिए आपसे एकर पूछा जाए कि ethin का ratio यहाँ पर क्या है carbon और hydrogen का ethin में carbon और hydrogen का ratio क्या है तो यहाँ पर आपका सकते है 2 upon 6 तो क्या यह simplest ratio है नहीं है इसको जब आप cancel करेंगे तो जो simplest ratio आएगा 1 upon 3 यानि कि इसको आप कहा सकते है 1 is to 3 तो अगर इसी को empirical formula में लिखना होगा तो अब carbon कितना हो गया 1 hydrogen कितना हो गया 3 तो इसको हमने लिखेंगे CH3 सब्सक्राइब आरा बात सब लोग को तो C2H6 का जो simplest ratio हो गया वह क्या हो गया 1 is to 3 यानि कि इसका empirical formula होगा CH3 जैसे acetic acid है ठीक है acetic acid को जब आप लिखेंगे तो इस तरह से लिखेंगे अब इसमें देखे carbon कितना है 2 hydrogen कितना है 4 oxygen कितना है 2 तो आप इसी को इस तरह से लिख सकते है molecular formula के form कि C2H4O2 अब बताएए कि इसमें carbon hydrogen और oxygen का ratio क्या है तो इसमें carbon कितना है 2 hydrogen कितना है 4 oxygen कितना है 2 तो क्या यह simplest ratio है? नहीं है. क्यों इसको simplest ratio नहीं कर सकते हैं? क्योंकि देख रहे हैं क्या? कि हर एक में दो common है. तो दो जो common ले लिगेगा तो यहां पर क्या होगा? 1 is to 2 is to 1. यानि कि अगर आपको कहा जाएं कि acetic acid का आप empirical formula लिखके बचाएं. अगर आपको कहा जाएं कि acetic acid का empirical formula लिखें तो carbon कितना हुआ? 1. hydrogen कितना हुआ? 2. oxygen कितना हुआ? 1. तो इसको हम क्या लिखेंगे? CH2O. 1 को तो लिखते नहीं है. तो इसको क्या लिखेंगे? CH2O. यानि कि acetic acid के silica, empirical formula का अगर हम बात करेंगे, तो यह हो जाएगा CH2O. बोलें, सब लोगों को यह बात समझवाया? CH2O कैसे लिखे सो? जैसे, निश्य जान पर लेते हैं, butane है. अब butane का molecular formula क्या होता है? C4H10. अब देखिए, यहाँ पर carbon और hydrogen का जो ratio है, carbon और hydrogen का जो ratio है, यह 4 upon 10, नहीं? तो क्या यह simplest ratio है? नहीं. क्यों नहीं है? तो दो इसमें common है, यह 2 से cancel हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा? 2 upon 5. यानि कि अगर इसका simplest ratio का बात किया जाए, तो 2 is 2, 5. और ratio निकाल कैसे रहे? carbon और hydrogen का, यानि कि 2 carbon हो गया और 5 hydrogen हो गया, यह आपका simplest ratio हो गया, किसका? ब्यूटेन का, यानि कि C2H5 को हम क्या कहेंगे? ब्यूटेन का empirical formula, C2H5 को क्या बोलेंगे? ब्यूटेन का empirical formula, समझवार है? तो कोई भी compound अगर दिया हुआ है, और आपसे teacher बोल दिये, कि इसका empirical formula बताएगे क्या होगा, निकाल लेंगे? जैसे एक और example लेते हैं, इथीन, इसी को common system में इथीलीन भी पढ़ते हैं, IPSC system में इथीन, तो अभी nomenclature नहीं पढ़ा रहे, ठीक है, अभी बस यह तो basic है, तो अभी नाम के चकर में नहीं पढ़ेगा, लेकिन मेरे ख्यासे आप 10th pass करके आएगे, तो आपको पता है, C2H4, अब बताएए, कि यह C2H4 इथीन का जो molecular formula है, क्या यह simplest ratio है, तो यहाँ पर अगर carbon और hydrogen का ratio की बात किया जाए, तो 2 carbon है, और 4 hydrogen है, इसको जब आप cancel करेंगे, तो क्या होगा, 1 by 2, तो 1 by 2 जो है, आपका simplest ratio है, मतलो सबसे छोटा ratio, 1 क्या है, carbon, इसका मतलो 1 carbon हो गया, 2 hydrogen, तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, CH2, इसको क्या लिखेंगे, CH2, तो अगर आप से पूछा जाए, कि बताएए, इथीन का empirical formula क्या होगा, इथीन का empirical formula क्या होगा, तो आप क्या बोलेंगे, CH2, सबच में आ रहा है सब लोग को, जैसे एक और example लेते हैं, बेंजीन है, बेंजीन का तो सब लोग formula जानते हैं, 10th class में आप पढ़े हैं, क्या हो तो आप नहीं जानते हैं, तो आप जानिए, सीखे देरे देरे, बेंजीन का molecular formula क्या होता है, C6H6, अब यहाँ पर आप से फिर पूछा जाए, कि carbon और hydrogen का ratio क्या है, तो carbon 6 है, और hydrogen भी 6 है, तो यह cancel हो करके क्या हो गया, 1 upon 1, यानि कि simplest ratio क्या हो गया, 1 is to 1, अब आप बताएए, कि बेंजीन का empirical formula क्या होगा, बताएए सब लोग, बेंजीन का empirical formula क्या होगा, यहाँ पर तो simplest ratio निकाल दिये हैं, तो जो बच्चा बोल रहे हैं कि CH होगा, उनका स सही है, बेंजीन का empirical formula क्या हो गया, CH, तो कोई भी compound दिया हुआ है, और आपको कहा जाए, कि empirical formula बताएए, बोलिए, निकाल लेंगे सब लोग, कोई दिखत होगा, सब लोग से निकल जाएगा न, चलिए, यहाँ तक जल्दी से note कीजिए, यहाँ तक complete कर लिए, चलिए, next में है a structural formula, कि कोई भी give a compound दिया हुआ है, तो a structural formula क्या बताता है, तो common sense सोचिए, कि a structure जब लिखा हुआ है, इसका मतलब यह हुआ, कि atom का connectivity को बताता है, कि कौन सा atom, किस atom से, किस तरह के bond से जुड़ा हुआ है, ऐसे भी, कोई भी organic compound, इस सब आगे हम लोग और detail में पढ़ेंगे, ठीक है, अभी बस एक simple definition आपको बताया जा रहा है, कोई भी organic compound का structure लिखा हुआ है, तो ओ structure देखकर करके, आप यह नहीं बता सकते हैं, जैसे एक example हम लेते हैं, तब ज़्यादा clear होगा, अब यहाँ पर आप सुरू से पढ़ते आ रहे हैं, methane, नहीं, इसको आप methane बोलते हैं, अब यहाँ पर किसी स्टूडेंट से class में अगर पूछ देते हैं, कि अच्छा जी बताओ इसका bond angle क्या है, तो सीधा यह देखते हैं, कि यहाँ पर यह तो 90 degree है, तो बोलेंगे 90 degree सर्थ, नहीं, गलब, आप structure देखकर करके किसी का bond angle आप नहीं बता सकते, किसी का bond length नहीं बता सकते, किसी का shape आप नहीं बता सकते, समझवारा बत, अब structure सिर्फ और सिर्फ यह बताता है, क्योंकि इसका जो bond angle होता है, 109.5 degree, या इसी को हम दो कहते हैं, 109 degree, 28 minute, अब यह कहां से आता है, कैसे आता है, आगे हम लोग सीखेंगे, और ऐसे भी यह chemical bond का चीज़ है, ठीक है, तो कोई भी organic compound का, अगर structure लिखा हुआ है, तो सिर्फ और सिर्फ तीन information देता है, क्या-क्या, कौन सा atom, किस atom से, किस bond से जुड़ा हुआ है, फिर से repeat कर रहें, A structure formula, कोई भी organic compound का अगर structure लिखा हुआ है, तो सिर्फ और सिर्फ हो क्या करेगा, atom का connectivity को बताता है, it gives connectivity of atoms and groups in a given molecule, जैसे आपको molecular formula दिया हुआ है, और आपको कहेगा किसका structure लिखे, पिछले class में भी आपको बता रहे थे, कि cobalency का importance क्या है, उसको आप समझे, जैसे अब यहाँ पर example से समझते हैं, इधर आप लिख लिखे compound, ठीक है, इधर लिखे molecular formula और इधर लिखे लिखे structural formula, जैसे आपको कहा गया, propane एक compound है, तो molecular formula क्या होगा, propane है, alkane family का, तीन carbon, और hydrogen कितना, 8, तो यहाँ पर molecular formula होगया, C3H8, अब इसका कहा जाए, structure लिखने के लिए, तो structure लिखने के लिए भी पिछले class में बटाये थे, कैसे लिखते हैं, तो आप अब इस तरह से नहीं लिख सकते, ठीक है, यह सब 10 में चलता है, कि आप हैसो, अब आपको लिखने के लिए कहा गया, कि C3H8 का structure लिखे, तो आप हैसो इस तरह से लिख करके दिखा रहे हैं, ठीक है, गलत, हम यह नहीं बोल रहे हैं, कि यह लिखना गलत है, आप इस तरह से लिखाएंगे था, हम बोलेंगे गलत हैं, नहीं ऐसा नहीं बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं, अब इसको इवाइड कीजिए, यह 10 तक चलता था, ठीक है, अब आप 11, 12 और इंजिनिरी मेडिकल का तयारी करने जा रहे हैं, तो इस तरह से लिख नहीं पढ़ाई पढ़ना हो, आपको पिछली क्लास में बताये थे, कि कार्बन जो है, यहाँ पर 3 हाइडोजन सिंगल बॉन्ड से बॉन्डेड है, तो इसको हम लोग क्या लिख देते हैं, CS3, फिर बीच में यह सिंगल बॉन्ड है, तो यह सिंगल बॉन्ड देंगे, ठीक है, और उसके बाद CS2 है, तो पर CS2 लिख दिये, फिर बीच में सिंगल बॉन्ड है, और उसके बाद इस कार्बन के साथ 3 हाइडोजन है, तो CS3, यह भी आपको लास प्लास में बताये थे, कि दिमाग में आप सेट कर लिजे, कि CS3 जब भी होता है, तो इंड में होता है, और CS2 जब भी होता है, तो मिड म नहीं होगा, और Covalency का ध्यान में रखना है, कि Carbon का Covalency होता है 3 और Hydrogen का होता है 1, आप यहाँ पर जब स्ट्रक्चर लिखे, तो एक मैजर आप देख लेजे कि सब का Covalency फुल्पिल है कि नहीं है, मैक्समुम बच्चे गलती यही सब लिखने में करते हैं, कहां पर CS2 होगा कहां पर CS3 होगा, उनको समझ भी नहीं आता है, ठीक है, तो अब यहाँ पर देखे, इसका structure जब लिखा जा रहा है, तो CS3, CS2, CS3, अब देखे, यह तो understood होगा न, कहां पर CS3 लिखा हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, कि यह Carbon 3 Hydrogen से single bond से bonded है, और 4 जो bond हो गया, यह single bond, फिर उस तरह से इसका मतलब क्या हुआ, कि यह Carbon 2 Hydrogen से single bond से bonded है, और 2 यह हो गया, तो इस Carbon का covalency भी 4 फूर पिल है, और यहाँ पर भी क्या हो गया, यह Carbon 3 Hydrogen single bond से bonded है, और यह आपका एक covalency 4 हो गया, समझ भारा बाद, तो यह इसको हम लोग बोलते है, a structural formula, यह अब क्या हुआ कि कौ बताता है, a structural formula, ठीक है, जैसे, अगर आपको यहाँ पर कहा जाए, ethene, देखे, ethene आ गया, इसका molecular formula भी आपको बताया गया था, क्या होता है, C2H4, C2H4, अब देखे, थोसा सीखिए धीरे-धीरे, ठीक है, organic chemistry को आप सीखना है, अपने आप ले, फील करना है, आपको यह student को कहा गया कि इसका structure लिखे, तो वो क्या देखेंगे, कि 2 आपका carbon है, तो 2 carbon लिख दिये, अब 4 hydrogen है, तो यह थोड़ा common sense भी तो use करना है, कि 4 जब hydrogen है, तो इसका मतलब है, यह तो नहीं है, कि carbon का covalency 4 है, तो आप यह ऐसा करो, कि 4 hydrogen एक carbon को दे दो, और दूसरा फिर अपना इ दिखा दिये, और ऐसे लिख करके दिखा दिये, कुछ भी, नहीं, आपको थोड़ा common sense लगाना है, common sense क्या लगाना है, कि total hydrogen अगर यहाँ पर 4 है, इसका मतलब क्या हुआ, कि 2 hydrogen इस carbon को मिलेगा, और 2 hydrogen इस carbon को मिलेगा, अब आप खुद देखिए, अगर आप इसके बीठी मे single bond डालते हैं, तो क्या, covalency fulfill हो गया, नहीं हो, तब आपको खुद सोचना होगा, क्या hydrogen है नहीं, carbon का covalency fulfill नहीं हो रहा है, तब क्या करना होगा, यहाँ पर double bond लगाना होगा, ठीक है, अब जब इस तरह का structure लिखे, तो अभी क्या बताए थे, इस तरह से अब हम लोग देंगे, CH2 double bond CH2, यह 10 दिन में धीरे धीरे practice हो जाएगा, अभी जस्ट आप लोग के लिए सब नया है, ठीक है, तो थोड़ा सा time लगेगा, अरना starting में ही थोड़ा सा time लगता है, फिर जब आप pick up पकड़ लिजेगा, तो फिर देखेंगा कि मजा है यह बात सब लोग को सम क्या से नाम सब लोग जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं, अलकाइन का जो पहला member होता है, उसको common system में acetylene कहते है, बहुत सारे student को यह भी लग रहा हो कि common system क्या होता है, नोमिन के लेचर, नाम करन, समझभाया बद, तो नोमिन के लेचर जो है न, दो तरह से होता है, ए एक को बोलते common system, common system क्या है और IPSC system क्या है, यह सब आगे हम लोग डेटेल में पढ़ेंगे, बस अभी इतना जान लेजें, कि जैसे कोई भी a student है, तो उनका घर का नाम कुछ और रहता है, और a school का नाम अलग रहता है, नहीं, coaching का अलग नाम रहता है, घर में लोग चिंटू मिन्टू, पिन्टू पुला रहे हैं, और जब वही बच्चे जब क्लास में जाते हैं, तो किसी का नाम सुरेस है, किसी का मनोज है, किसी का दिनेस है, होता है कि नहीं, तो उसी तरह से, common system का जो नोमिन के लिए चार है, वो घर का नाम, और IPSC system का मतलब पूरा दुनिया है, तो उस नाम से जाता है, तीस हम के बारे में आगे हम लोग डीटेल में सीखेंगे, बस यहां पर नाम हम लिखे, acetylene, तो alkyine family का जो पहला member होता है, उसको हम लोग acetylene कहाते हैं, अब इसका फर्मोला क्या हो जाएगा, C2H2, अब किसी student को कहा गया, कि आप इसका structure लिख करक यह चीज़ पिछले class में भी आपको बताये थे, कि अगर आपको cobalency का knowledge है, तो आप गलप नहीं करेंगे, जैसे, अब यहां पर आपको कहा गया structure लिखने के लिए, तो आप क्या सोचेंगे, कि दो carbon है, तो आप यहां पर दो carbon लिख दिए, ठीक है, अब यहां पर दो hydrogen है, तो किसी एक ही carbon को तो दोनो hydrogen देंगे नहीं, यह common sense की बात है, तो दोनो carbon को आप क्या किये, एक-एक hydrogen single bond से लगा दिए, अब carbon का cobalency होता है कितना, 4, एक तो fulfill हो गया, इसका मतलब 3 और होना चाहिए, तब न इस carbon का cobalency भी 4 होगा, और इस carbon का भी cobalency 4 हो गया, hydrogen का 1 होता है, hydrogen का 1 होता है, पिछले क्लास में आपको बता चुके है, तो यह आपका क्या हो गया, acetylene, अब आप इस तरह से लिखे, कोई दिक्कत नहीं है, इसी structure को ऐसे लिख दिजिए, कोई दिक्कत नहीं है, इसी structure को आप इस तरह से लिख दिजिए, कोई दिक्कत नहीं है, अब देख तो इस तरह से अगर आप लिखते हैं तो यह एक्जेक्ट दिखता है कि कार्वन का कार्वन के साथ बॉंड है और अगर आप इस तरह से लिख देते हैं तो इससे लगता है बहुत सरे जो नए नए बच्चे भी आप सीख रहें तो उनको confusion हो जाता है लगता है कि नहीं यह तो दिखेगा ध्यान देजेगा जब भी लिखेंगे तो इस तरह से लिखेंगे इससे क्या पता चला इससे यह पता चला कि यह कार्वन का बॉंड इस कार्वन के साथ सिंगल बॉंड से बॉंड लेकिन अगर आप इस तरह से लिखते तो लगता है कि हाइड्रोजन का बॉंड क कारवन से हो गया, जबकि ऐसा नहीं, वंडर अस्टूड है, सब लोग समझते हैं, लेकिन थोड़ा इस तरह से लिखने से अस्मार्टनेस बढ़ जाता है, लेगता है कि हाँ, अस्टूडेंट जानता है, समझ भागया है, तो आप लोग को भी इसी तरह से प्रैक्टिस करना ह इसी तरह से आदर डालना है, जैसे यहाँ पर देखिए, है न, आप चाहते तो ऐसे भी तो लिख सकते थे, CH2, double bond CH2, कोई गलत नहीं बोलेगा, लेकिन थोड़ा सा smart बनना है, समझ भागया है, तो कोशिस कीजिए, कि शुरू में जब लिखते हैं, तो ऐसे ही लिखिए हो, जैसे, अब structure आप इस तरह से लिख रहे हो, ठीक है, यह बेंजीन है, यह सब आगे आपको सीखाएंगे, NO2, अब यहाँ पर लिखेंगे, तो ऐसे लिखेंगे, NO2, देखिए, दोनों गंतर हैं न, कैसे, इससे यह पता चला कि इस carbon के साथ nitrogen का bond है, अब इसी को ऐसे हम लिख देते, NO2, तो नया-नया जो बच्चा सीखता है, उसको confusion हो जाता है, कैसे लगता है, carbon का oxygen के साथ bond है, तो धीरे-धीरे आपको यह सब भी सीखना होगा, ठीक है, तो अब यहाँ पर देखिए, acetylene का लिखना है, तो यहाँ पर hydrogen और फिर carbon, carbon, triple bond, फिर hydrogen दे दी, आप इस तरह से लिए, को यह single bond को हटा के CH, triple bond, CH लिख दे, कोई दिक्कत नहीं है, बताना यह था, कि a structural formula होता क्या है, तो a structural formula सिर्फ और सिर्फ यह बताता है, कि कौन सा atom, किस atom से, किस bond से जुड़ा हुआ, जैसे एक और example लेते है, इथानो, अब यह इसका molecular formula बतायते, molecular formula क्या बतायते, C2H6O, नहीं, C2H6O, अब इसका structure रिखना है, तो इसका structure कैसा हो जाएगा, CH3, CH2OH, देखे, सारे का covalency भी fulfill है, यहाँ पर 2 carbon, 3, 2, 5, 1, 6 hydrogen, और 1 oxygen, ते यह आपका क्या हो गया, इथानो, यहाँ तक note कीजिए, यहाँ तक complete कर लिए, चले, एक और example हम लोग देखते हैं, जैसे, अब यह example आपको दे दिया गया, नाम हम नहीं बता रहे, ठीक है, अभी जो आप इसके पहले देखे तो क्या देख रहे थे, सब का नाम लिखा होगा था, नहीं, इसका molecular formula लिखा होगा था, और आपको कहा आपको कहा गया कि अस्ट्रक्चर लिखा होगा है, ठीक है, इसका एक हम molecular formula लिख रहे, आपको पूछेंगे कि सर इसका नाम क्या है, तो नाम अभी नहीं बता सकते हैं, अभी आपको तुरस समझ में आएगा, यह एक molecular formula दिया हुए, अब आपको कहा गया कि इसका structure लिखके दिखा है, पूरे classroom के बच्चे को बोला गया कि आप इसका structure लिखके दिखा है, थोड़ा सा इसका importance आप समझेए अब, अब क्या करते हैं, कैसे सिखा है कि cobalancy को ध्यान में रखते हुए, तो एक student क्या हुआ, कि class में लिखकर के मेरे को जो दिखा है, कि CH2 double bond CH और CH2 OH, एक student इस तरह से structure मेरे को लिखके दिखा है, अब देखे तो 1, 2, 3, 3 carbon, 2, 1, 3, 2, 5 और 1, 6 हो गया, 6 hydrogen और एक oxygen, molecular formula सही है, अब हम दों देखेंगे cobalancy सही है कि ने, तो यहाँ पर देखें, इस carbon का cobalancy 2 और 2, 4 हो गया, hydrogen का तो 1, 1 है, यहाँ पर भी देखें, 2 और 3 और यह hydrogen 4 हो गय यहाँ पर देखें, 1, 2 और 2, 4 हो गया, यहाँ पर oxygen का cobalancy क्या बताया थे, पिछले class में 2, तो यहाँ पर 2 है, यह OH का मतलब क्या हुआ, OH का मतलब यहाँ पर ऐसे लिखा हुआ, तो oxygen का यहाँ पर 2 हो गया, और hydrogen का भी 1 हो गया, तो cobalancy भी fulfilled है, उन्हीं के बगल में एक student औ और है, वो मेरे को खड़ा हो करके दिखाते हैं, और वो एक structure लिखें, वो एक structure लिखें कि सर, CS3, CO और CS3 लिख दिया, अब लेजे, बोले कि सर, यह वाली देखें सही है या जलत है, क्यों, क्योंकि वो तो student देख रहे हैं, कि हाँ पर 1, 2, 3, 3 carbon है, 3, 3, 6 hydrogen है और 1 oxygen है, सब क तो co-balancing भी fulfill है, इस carbon का देखें 4, इस carbon का 2 और 2 चार, इस carbon का भी आपका 4 और इस oxygen का भी 2 है, तो co-balancing भी fulfill है, हद तो तब हो गया कि दूसरा एक student और है, बोले कि सर, हम इस तरह से लिखें हैं, C, CO, H, मतलब CHO और CH2 और इधर आपका CH3, आप देखें, यहाँ पर भी देखें, तीन carbon है, तीन दू पांच है, और एक छो hydrogen है, और एक oxygen है, ठीक है, दूसरा co-balancing, hydrogen का 1, oxygen का 2, carbon का 4, इस carbon का भी 4, इस carbon का भी 4, समझ में आरा बार, एक उनहीं के बगल में, और next student जो है, वो खड़ा हो करके दिखाते हैं, यह structure लिख करके, कि CH2, CH2, और यहाँ पर CH, और इधर कर दिये OH, अब देख लिए आपके, तीन carbon, 2, 2, 4, 1, 5, 1, 6 hydrogen, 1, oxygen, को balanceी फुल्फिल कर रहा है कि ने, तो यहाँ पर भी carbon का 4 है, यहाँ पर भी carbon का 4 है, यहाँ पर भी 4, समझ में आरा है न, 1, 2, और 2 hydrogen, 4 हो गया, 1, 2, और 2 hydrogen, 4 हो गया, यहाँ पर देखे, 1, 2, और 1 hydrogen, 3 हो गया, और यह बाली, 4, oxygen का भी 2 है, और hydrogen का सब का एक-एक है, हद तो तब हो गया, कि एक student और structure लिखे, कि CH2, CH2, और यहाँ पर CH2 और O लिफ दिये, इस तरह से, बोले कि सर, उसी molecular formula का इस तरह से structure हम लिखे है, बताए सही है कि गलत है, अब देखे यहाँ पर, 3 carbon, 2, 2, 4, 2, 6 hydrogen और 1 oxygen, cobalency, इसका भी 4, इसका भी 4, इसका भी 4 और इसका भी 2 है, अब बताए, एक और student उनके पीछे वाले बेंज पर बैठे होए थे, वो बोले कि सर, हम इस तरह से लिख रहे है, CS2, double bond, CS2, OCS3, अब देखे तो यहाँ पर, 1, 2, 3 carbon, नहीं, 2, 1, 3, और 3, 6 hydrogen, 1 oxygen, atom तो सारा बराबर है, अब cobalency देखे, तो इसका भी 4, 2 और 2 hydrogen, 4, 2, और 1, 3, और 1 hydrogen, 4, oxygen का दो, और इस carbon का फिर 4, यह OCS3 का मतलब समझ में आता है, न, यहाँ पर इसको अगर थोड़ा सा और expand कर देंगे, आपको अगर हम समझाने के लिए, तो यह ऐसा है, तो देखे, oxygen का भी 2, और इस carbon का भी 4, फूल पिल है, अब बताए, as a teacher, हम कौन सा structure को सही कहेंगे, कौन सा structure को गलत कहेंगे, इस molecular formula का, अब बताए, आप लो बताए, सोचे, इतने इसी एक simple सा molecular formula दे, C3H6O, और एक ही class room में different different बच्चे, अलग-अलग structure लिख करके दिखाए, अब बताए कि किसको सही कहेंगे, किसको गलत कहेंगे, सारा structure सही है, हाँ, इतना जरूर है कि कोई बच्चा अगर एक structure लिखा तो हम बोलेंगे गलत है, कोई दो structure लिखा तो बोलेंगे गलत है, जो बच्चा सारा structure लिखेगा, उसी को हम बोलेंगे सही है, अब समझ में आया कि क्यों हम बोले कि इसका नाम नहीं बता सकते क्यों यहाँ पर देखिए नाम अलग होगा यहाँ पर नाम अलग होगा यहाँ पर नाम अलग होगा यहाँ पर नाम अलग होगा और यहाँ पर नाम अलग होगा क्योंकि हर एक structure जो है different different लिखा हुगा तो यहाँ पर देखे आगे सब बहुत detail में हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पर simple एक term आया structural कि structural formula होता क्या है तो structural formula में आपको सिर्फ क्या बताया गया कि connectivity of atoms decide होता है हाँ इसमें अगर किसी student को बोलते कि अच्छा जी C3H6O जो molecular formula है ketone family में बताये कितना structure होगा ketone family में तो एक structure होता यह तब वो सही होता है अगर हम बोलते इसी molecular formula का aldehyde family में कितना structure होगा तो एक इसमें aldehyde एक ही है अगर आपको बोलते किसी molecular formula का ring में बताये कितना structure होगा तो दो यह दोनों ring में आगया तो यह सब सारा हम लोग आगे detail में सीखेंगे अभी सिर्फ आपको यह बताया जा रहा है कि structural formula होता क्या है तो structure formula सिर्फ और सिर्फ यह decide करता है connectivity of atoms कौन सा atom किस atom से किस bond से जुड़ा होगा इसको note कर लिजे जब देशे यहां तक complete कर लिए next में आता है bond line structure बहुत ही important है आगे जितना भी reactions होगा nomenclature में तो maximum ज़्यादा bond line structure को ही use किया जाता है अब यह bond line structure क्या है उसको आप समझते हैं सबसे पहला point में क्या कह रहा है कि molecules is written by zigzag lines अब यह zigzag lines क्या है कि कोई भी organic compound है और आपको कहा गया कि इसका bond line structure लेखे पर आप इस तरह से zigzag lines में लिख सकते हैं zigzag lines क्या हुआ यह समझना है दूसरा point में क्या कह रहा है दूसरा point में कह रहा है कि it represents only carbon askelton bond line structure क्या करता है सिर्फ और सिर्फ carbon के askelton को बताता है askelton समस्ते है खाका या धाचा तो यह क्या करता है bond line structure सिर्फ और सिर्फ कार्बन के askelton को represent करता है थर्ड में क्या कह रहा है कि hydrogen atoms necessary to fulfill tetrabalency of carbon are adjuned to be present but they are not treated जैसे भी क्या बता रहे थे कि carbon का cobalency for fulfill हो रहा है कि नहीं हो रहा है जहां पर नहीं होता है वहां पर हम लोग क्या करते है hydrogen लगा देते है बट bond line structure में hydrogen को नहीं लिखना है यह मान के चलना है कि वो hydrogen वहां पर है carbon tetrabalency fulfill कर रहा है तो यह मान लेना है कि उस carbon का tetrabalency को fulfill करने के लिए जितना hydrogen का जरूरत है उतना है यह मान लेना है next point में क्या कहता है कि each intersection of two or more lines and the end of a line represent carbon unless some other atoms is written यह बहुत ही important point है आपको क्या कहा जा रहा है कि दो line का intersecting point अभी आपको क्या पता है bond line structure हम लोग कैसे लिखते हैं जिग जैग lines में तो कहता है कि एक line देखिए यह हुआ नहीं और एक line यह हुआ तो यह दोनों का intersecting जो point है वो carbon को represent करेगा और end point यह भी है so carbon को represent करेगा समझ में आ रहा पाद अगर किसी यह student से पूछे अगर ऐसे board पे लिख दिया जाए और आप से पूछा जाए कि इसका नाम बताईए तो आप कैसे सोचेंगे यहाँ पर देखिए एक carbon, दो carbon, तीन carbon और यह चार carbon तो इसका नाम जो है चार carbon से क्या होता है butane तो इसका नाम हम लोग लेखेंगे normal butane अभी इस पर मत जाएए कि सरी normal कहां से आ गया आगे सब detail में हम लोग पढ़ेंगे तो इसका न क्या हो जाएगा normal butane अब देखिए अगर आप से पूछेंगे कि Mr. X आप खड़ा हो जाओ जी और बताओ कि यहाँ पर कितना hydrogen है तो आप क्या बोलेंगे 3 क्यों 3 बोलें क्योंकि carbon tetra valency fulfill करने के लिए carbon का covalency 4 होता है fulfill करने के लिए इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर 3 hydrogen है किसी दूसरे स्टूडेंट को खड़ा करके पूछी कर जी बताओ यहाँ पर कितने hydrogen है तो क्या बोलेंगे 2 सर क्यों क्योंकि 2 तो आपका पहले से बना हुआ तो tetra valency so करने के लिए 4 fulfill करने के लिए यह क्या होगा 2 कारवा जो hydrogen होगा जो कि हम लोग नहीं लिखते है तो यही चीज़ कह रहा है कि each intersection of two or more lines दो या दो से ज़्यादा line एक दूसरे को अगर intersection करता है and end of a line represent carbon intersecting point भी और end point भी दोनों क्या represent करेगा carbon को unless some other atom is written लेकिन अगर carbon के अलावे कोई दूसरा atom है तब आपको लिखना पड़ेगा carbon के अलावे अगर कोई दूसरा atom है तब आपको लिखना पड़ेगा next point में देखें फिप्त में क्या कह रहा है फिप्त में कह रहा है कि other atoms like nitrogen, oxygen, sulfur, halogen etc. अभी क्या बता है कि carbon के अलावे कोई अगर दूसरा atom है तो अहां पर लिखना पड़ेगा कल भी आपको बताया थें कि organic chemistry में carbon के अलावे भी हम लोग कौन-कौन सा atom के बारे में पड़ते हैं तो वो होता है nitrogen, oxygen, sulfur, halogen यह सब भी atom के बारे में पड़ते हैं तो bond line structure में क्या कह रहा है कि carbon के अलावे अगर कोई दूसरा atom है तो वहां पर आपको लिखना पड़ेगा Multiple bond किसको कहते , double bond और triple bond, double bond और triple bond जैसे carbon-carbon के बीच में अगर double bond है , कारवन-कारवन के बीच में अगर triple bond है तो इसको हम लोग बोलते multiple bond सब को सबने आ गया कारगन कारगन के बीच में अगर डबल बॉन्ड है या ट्रिपल बॉन्ड है तो उसको आपको क्या करना पड़ेगा लिखना पड़ेगा क्योंकि आप नहीं लिखेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ पर डबल बॉन्ड है कहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड है बात सब यही एक structure दे दिया गया और कहा जाया कि इसका bond line structure लिखिए क्या लिखना है? bond line structure तो bond line structure हम लोग कैसे लिखेंगे? तो यहाँ पर देखिए कि total number of carbon आप counting कीजिए तो देखिए 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 कहीं से भी आप जाते हैं तो maximum जो carbon का chain है वो कितने carbon का chain है? 3 carbon का अब 3 carbon को जो bond line structure में लिखेंगे तो आपको क्या बतायते? जिग जैग line से तो एक line खिच दिये इसका मतलब ये 2 carbon हो गया तीसरा carbon ये हो गया एक carbon यहाँ पर आगया एक carbon आपका ये हो गया और एक carbon ये हो गया अब क्या देख रहे हैं? दूसरा carbon पर एक methyl group है CS3 है तो यहाँ पर क्या करेंगे? उपर में लिखेंगे ऐसे समझवाया बाट? देखें, यहाँ पर भी ये carbon है और क्या बताया है? हाइड्रोजन को नहीं लिखते है तो हाइड्रोजन को नहीं लिखते है इसका मतलब क्या है? यहाँ पर समझना क्या है? यहाँ पर यह समझना है कि इस carbon के साब तीन हाइड्रोजन है यहाँ पर भी तीन हाइड्रोजन है यहाँ पर भी तीन हाइड्रोजन है नहीं लिख सकते हैं, ऐसा rule है, ऐसा convention है, क्यों? क्योंकि देखे, यहाँ पर भी आपका तीन hydrogen है, नहीं, इसके पास भी तीन hydrogen होगा, और यहाँ पर भी तीन hydrogen होगा, तब क्या होगा? यह सब यह दूसरे के काफिन नजदीक आगए, तो जब काफिन नजदीक आगए, तो वहा हम लोग term यूज करते हैं, अस्टेरिक रिपल्सन, तो यह सब आगे आप सीखेगा, अभी सिर्फ इतना जानिए, कि नीचे क्यों नहीं लिखे, क्योंकि यहाँ पर सब hydrogen, hydrogen में क्या होगा? रिपल्सन होने लगेगा, और रिपल्सन होने से क्या होता है? मोलेकुल की अस्टे पिडिल्ट बोलता है कि सर जो आप ऐसे लिखे हो, इस तरह से नहीं लिख सकते हैं, उपर से ही start करते हैं ऐसे, और उसके बाद यज़को ऐसे कर दिये, और methाईल गुरूप को नीचे लिख सकते हैं, क्या ऐसे नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं, हा, अगर आप ऐसे तो नीचे आपको मिधायल को नहीं देना, समझ मारा बग, यहां तक मोट कीजिए, और एजामपल हम लोग करते हैं, यहां तक कम्प्लीट कर लिए सभी लोग, चली, निचे एजामपल देखे, आपको बोला गया नो, कि इसका आप बॉर्ण लाइन स्ट्रक्चर लिखो, ठीक है, आपको बॉर्ण लाइन स्ट्रक्चर लिखे, फुल से लिखे सभी लोग, कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले कार इधर साते हैं, तो 1, 2, 3, 4, 5, इधर साते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, कहीं से भी जाते हैं, तो कितने कारवन का चेन हैं, पांच कारवन का, तो देखें कैसे स्टार्ट करेंगे, 2, 1, 1, 2, समझ मा आए गया, एक लाइन खिचते हैं तो आ गया, 1 और 2, उसके बाद 3, 4, 5, हो गया, एक इधाईल ग्रूप लगा हुआ, तीसरा कारवन के साथ क्या इधाईल ग्रूप है, तो देखें तो पहला, दूसरा, तीसरा, अब इसके साथ एक CH2 और एक CH3, कोई स्टूडेंट बोले हैं कि सर, इस तरह से नहीं लिख सकते हैं, अरे भाई, लिख सकते हो, अब इसको आ आप इस तरह से लिखें, ऐसे नहीं लिख सकते हैं, 2, 3, 4, 5, और तीसरा कारवन पर इधाईल है, तो इसको ऐसे नहीं लिख सकते हो, नहीं कलत होगा, कोई स्टूडेंट बोले हैं कि सर, इसको ऐसे नहीं लिख सकते हैं, अरे भाई, एक बार जब बोल दिए, ऐसे भी आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आरा बाद, तो आपको बॉर्ड लाइन स्ट्रक्चर लिखना है, देखे, 1, 2, 3, 4, 5, और तीसरा कारवन के साथ एक इठाइल है, तो आप ऐसे लिखे, देखे, यह CH2, CH3 हो गया, यहाँ पर अगर आप से पूछा जाए, कि कितन हाइड्रोजन, तो 2, और यहाँ पर कितना, 3, कोई स्टुडेंट बोलेया, कि नहीं सहना में इधर लिखेंगे, लिख दोना याद, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप ऐसे लिखे, आप ऐसे लिखे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, समझ माग या बाद, जैसे एक औ और दूसरा कारवन के साथ अलकोहल है, तो क्या बतायते, कारवन के अलाबे कोई अगर दूसरा एटम होता है, तो उसको लिखना पड़ेगा, कारवन के अलाबे कोई दूसरा एटम है, तो उसको लिखना पड़ेगा, यहाँ पर दूसरा कारवन पर अलकोहल था, तो यहाँ लिख लेंगे, ठीक है, यहाँ पर चार कारवन था, तो 2, 3, 4, नहीं, और दूसरा कारवन के साथ क्या है, अलकोहल है, तो अलकोहल को लिख दीगे, एक और एक्जामपल देखते हैं, अब यहाँ पर देखे, अब इसको अगर कौंटिंग करें, यहाँ पर अगर आपको होगे, लेकर आप जानिये धीरे जोगे, 20 functional group पढ़ाएंगे, 20 functional group पढ़ना है, तो इसको अब पढ़ते है, एथर, जब वहाँ पर नूमिनक्लेचर बताएंगे न, तो बुलेगे कि इसको कारवन के ही जैसा कौंटिंग कर लिए, तो देखे, 1, 2, 3, 4, हो गया, तो अब यह यहां पर क्या हो गया, यह आया, बट यहां पर यह carbon नहीं है, oxygen है, तो यहां पर oxygen लिख दिये, दूसरा वाला जो है, वो carbon नहीं, oxygen है, तो oxygen लिख दिये, और फिर क्या हो गया, third और fourth हो गया, अब इसी में कोई student बोलता है, कि sir, हम ऐसे लिखते हैं, ठीक है, यहां पर oxygen दे है, ऐसे कर दिये, सही है, हाँ जी, सही है, bond line आप पर structure लिखेंगे, तो आप इसको कैसे लिखेंगे, समझ बागया बाद, बीच में oxygen है, तो oxygen डाल दिये, फिर यहां पर हो गया, CH2, CH3, एक और exam पर लेते हैं, जैसे आपको अब इसका कहाज है, कि bond line आ structure लिखेंगे, तो कै carbon कितना है, 1, 2, 3, 4, तो यहां पर total पहले 4 carbon का chain लिखेंगे, तो यहां पर 1, 2, 3, 4, हो गया, अब इसके बाद आप क्या देखते हैं, दूसरा carbon पर एक methyl group है, अब दूसरा carbon यह नीचे लिखेंगे या उपर लिखेंगे, अभी क्या बतायते हैं, नीचे लिखेंगे या उप लिखेंगे, उपर लिखेंगे, तो यहां पर एक line खेच दिये, हो गया मिठाई, और यहां पर देखे, 1, 2, 3, अगर इधर से counting कर रहें तो, तो तीसरा carbon पर क्या है, NH2, इसको उनको पढ़ते हैं, एमीन, तो NH2 है, तो यहां पर देखे, 1, 2, 3, इस पर क्या है, NH2, अग क्य बताये थे, carbon के अलावे, अगर कोई दूसरा atom या group है, तो उसको लिखना पड़ेगा, तो यहां पर क्या लिखना होगा, NH2, तो कोई भी molecule दिया हुआ है, अगर आपको कहा जाए को उसका bond line structure लिखे, तो लिखा जाएगा, इसी का ultra, कि bond line आपको माल लेते हैं, कि किसी student को इ nomenclature करने हो, तब आप क्या केजे, bond line से आप इसको convert कर देजे, आसान हो जाएगा, जो smart बच्चा होता है, वो direct कर लेता है, क्यों कि आपको दोनों ची सिखाया गया, समझ मारा बाद, यहां तक जल्दी से complete केजे, यहां तक हो गया सभी लोगों का, चलिए, next example में देखते हैं, अब यही आपका structure है, आपको कहा गया कि bond line structure लेकिए, तो longest carbon का chin देखिए, तो 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, कहीं से भी जा रहे हैं, तो 3 carbon ही है, तो 3 carbon कैसे लिखेंगे, जिग-जग lines में, तो यहां पर 1, 2, और यह 3, हो गया, अब यहां पर सबसे important बात क्या है, कि जब आप इस तरह का structure लिखते हैं, तो यहां पर एक methyl नीचे देते हैं, और एक methyl उपर देते हैं, तो यहां पर आपको क्या करना है, यह सवाल है, तो देखिए, अब यहां पर अगर कोई student ऐसे एक दोनों मिथाईल को उपर दे दिया, तब भी सही है, और यह हम तो कहेंगें कि यह ज़्यादा सही है, लेकिन दो मिनट के लिए कि अगर कोई student ऐसे लिख देते हैं, एक उपर कर दिये और एक नीचे कर दिये, गलत नहीं होगा, लेकिन फिर बात वही पे आजाता कि नीचे लिखने में यहाँ पर भी मिथाईल है, यहाँ पर भी मिथाईल है और यहाँ पर भी मिथाईल है, तो क्या होगा, रिपल्सन होगा, तो molecule के stability घट जाते हैं, इसके चलते हैं%, कन वियेन्शन एक बना दिया गय कि नहीं, ठीक है, आप structure लिखते हैं, तो एक उपर लिख देते हैं, एक नीचे लिख देते हैं, लेकिन bond line structure में क्या होता है, जिग-जैग lines में होता है, तो यहां पर क्या हो गया, कि अगर एक ही carbon के साथ दो-दो methyl है, तो दोनो methyl को आप उपर ही लिखे, यह ज्यादा सही है, जैसे एक निच्ट example में देखे, अब इसका आपको लिखना है, सबसे पहला बार, कि जहां पर नहीं समझ में आए ना, उसको तोड़तर के लिखे हैं, आप 10th कलास में कार्बोक्सली केसिल पढ़े हैं, तो 10th कलास में जब कार्बोक्सली केसिल पढ़ें, तो यह structure जो होता ह कांटिंग करते हैं, 1,2,3,4, तो जब इसको अगर बॉर्ण लाइन structure में लिखना होगा, तो सबसे पहला काम क्या करना होगा, चार कार्बन को लिखना होगा, चार कार्बन लिख दिये, देखे, 1,2,3,4, दूसरा कार्बन के साथ एक अलकोहल है, तो दूसरा कार्बन के कार्बन के साथ हलकोहल दे दिये, और इस कार्बन के साथ क्या है, CO group है, क्या बताय थे, कार्बन के अलाबे, अगर कोई दूसरा atom है, तो उसको लिखना है, दूसरा बात क्या बताय थे, multiple bond को लिखना अब क्या करेंगे आपको लिखना है तो आप ऐसे लिख सकते ठीक है ये carbon के साथ देखे double bond हो गया और ये OH हो गया समझ बाराबर यहाँ पर ये क्या हो गया double bond हो और OH हो गया तो इसको आप bond line structure में इस तरह से लिख सकते हैं देखे ये तो आपका carbon के सीड हो गया तो यहाँ पर 2 हो गया, 3 हो गया और ये 4 carbon हो गया और इधर आपका देखे क्या हो गया इस carbon के साथ CO group यहाँ पर OH हो गया यहाँ पर OH हो गया और इसके साथ क्या है CO तो C तो लिखेंगे नहीं यहां पर O देखेंगे, double bond और यहां पर OH, देख लिएज़े, 1, 2, 3, 4, और चौथा कारवन के साथ CO और उसी के साथ OH, समझ भारा है बात? एक और example देखते हैं, देखें, अब यह लिखा हुआ है CHO, पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि यह है क्या, तो यह आपका aldehyde है, आप CHO पढ़े होंगे, aldehyde, और aldehyde क्या होता है, ध्यान देजे, यह, यह structure aldehyde का, इसके बाद क्या है, देखें, CH2OH, four times है, CH2OH क्या है, four times है, तो यहाँ पर हम CH2OH, four times लेगे, और इधर क्या है, फिर CH2OH है, तो फिर आपका CH2OH, अब देखें, तो total carbon को counting किजिए, तो कितना carbon है, तो यहाँ पर तो चार carbon आगे है, whole four है न, तो चार carbon और एक पांच carbon और एक अब 6 carbon है तो पहले ना आप क्या करो 6 carbon को आप लिख दें तो 6 carbon को जब आप लिखेंगे तो देखें 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 carbon हो गया ठीक है ये पहला carbon है पहला carbon के साथ क्या है एक hydrogen है single bond से तह single bond से hydrogen पेड़िये यहां पर फिर क्या है CO है तो यहां पर CO करती है उसके बाद देखें, दूसरा कारवन पे एक OH है, तीसरा कारवन पे एक OH है, चौथा कारवन पे एक OH है, पाचमा कारवन पे एक OH है और लास्ट में फिर क्या है? CH2 के साथ OH तो ये अगर यहाँ पर आप OH लगा देंगे तो गलत हो जाएगा एक और खीचना पड़ेगा और इसके बाद OH लगाना होगा तब नहीं ये CH2 होगा समझ मारा पर? अगर आप यहीं पर OH लगा देंगे तब ये गलत हो जागा, एक, दो, तीन, चार, पाच ही कारवन होगा जबकि तोटल यहाँ पर कारवन कितना है? 6 है तो धीरे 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 अभी जस्ट स्टार्ट हुआ है पेसेंस रखेगा सीख जाएगा ठीक है? अब जितना भी जामपल आपको बताया जा रहा है उसको आप घर पे कॉपी में लेकर के खुद से कीजिए फिर DPP मिलेगा उससे आप कीजिए प्रैक्टिस कीजिए और देखे कि कितना सही होता है यह सब को समझ में आगी? टूटल यहाँ पर कारवन है तो कितना है? आपका 6 है अब यहाँ पर देखे क्या हो गया? यहाँ पर हाइड्रोजन देंगे और उसके बाद फिर क्या होगा? यहाँ पर CO हो गया, इस कारवन के साथ OH, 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 चार OH हो गया और उसके बाद फिर क्या था? CH2 और यहाँ पर अब ओएच दे देंगे, दिख लेंगे, बोलिए, सब को समझ में आ रहा है, यहां तक जल्दी से complete कीजे, हो गया है, यहां तक complete सब लोग का हूँ, चलिए, एक और example देखते हैं, निक्स example, अब इसको आपको कहा गया bond liner structure लेखे, तो हम क्या भी बताये थे, कुछ देर के लिए इसको carbon के रूप में counting कीजे, तो 1, 2, 3, 4, 5 है, तो यहां पर देखिए, 2 हो गया, तो 2, 38 के जगह पर क्या है, oxygen है, तो यहां पर एक line खीचेंगे और oxygen डाल देंगे, और उसके बाद फिर carbon है, तो यहां से फिर ऐसे लिख दे लिए carbon हो गया, और फिर carbon है, तो एक ऐसे लिख दिए carbon हो गया, दूसरा कारवन के साथ CO है, तो यहां पर CO double bond O दे दिये, यहां पर CO है, तो यहां पर फिर double bond O दे दिये, हो गया, अब इसमें कुछ नहीं कर गया, नेशी एजांबल देखे, आपको यहां पर कहा गया, CH2 whole 5, अब देखे, common sense यूज की लिए, अब कोई स्टुडेंट को यहां पर कहा गया, कि CH2 whole 5 है, इसका bond line structure लिखे, अब उनके दिमाद में क्या चला गया, कि अच्छा, पांच कारवन है, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, तीन, चार, पांच, और दिखाएंगे, क्या यह सही है, गलत है, आपने किसका लिख दिया, यह तो आप का 1, 2, 3, 4, 5 है, यह pen 10 का structure लिख दिया, अब इसके बारे में आपको कहाँ सा information लिखाएंगा, पाला कलास, पाला कलास, बतलो, पिछले कलास में, क्या बताया थे, CH2 कहाँ होता है, मिड में होता है, करने CH3 तो पता ही नहीं है, तो थोड़ा सा common sense यूज करना है, common sense क्या यू CH2 है, यह क्या है, CH2 है, CH2 है, CH2 है, CH2 है, CH2 है, CH2 है, समझ बारा हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, कि यहाँ पे 5 कारवन और CH2 का whole 5 दिया हुआ है, तो 5 मेंबर का ring बनेगा, क्या बनेगा, पांच मेंबर का ring बनेगा, यह हो गया, bond line structure, किसका, अगर इसका नाम पूछा जा, नोमेंक्लेचर अभी नहीं बता रहे हैं, जानिए धीरे धीरे सूलते सूलते आपको याद हो जाएगा, इसका नाम क्या होगा, रींग है तो इसको बोलेंगे साइकलो, और कितना कारवन, पांच कारवन, तो बोलेंगे पेंटेन, यानि कि साइकलो पेंटेन का ये बॉंड ल आप क्या बोलेंगे, दो हाइड्रोजन, जैसे एक और एक्जामपल लेते हैं, अब ये आपको एक्जामपल दिख लिए, और कहा गया कि आप इसका बॉंड लाइन स्ट्रक्चर लिखके दिखाएंगे, कैसे लिखके दिखाएंगे, देखिए, वन, टू, थ्री, फोर, फा नइट्रोजन, तो नइट्रोजन लिग दिए, अब इसके बाद फिर CS2 CS3 है, तो अब ये ऊपर जाएगा, तो ये CS2 हो गया, और फिर नीचे कर दिखेंगे, तो CS3 हो गया, ये एक कारवन, ये एक कारवन, ये एक कारवन, और ये एक कारवन, अब एक और इमपोर्टन, नै नेटोजन के साथ एक कार्वन लगा दिया और इस कार्वन के साथ दो मिथाईल है तो एक इधर कर देंगे और एक इधर कर देंगे इसी कार्वन के साथ क्या हो गया दो मिथाईल लगा हुआ है एक और दो तो इसको एक इधर लिख देंगे और एक इधर लिख देंगे तो ये bond line structure हो गया इस compound का तो देखे जो बच्चे को सीखना है वो क्या करेंगे जितना भी सारा example बताए है पहले आप copy में note केजे फिर rough copy उठाए और एक साथ सारे को आप लिख लेजे copy बंद कर दिजे और उसके बाद खुद से bond line structure लिखे और मिलाए कि आप सही लिखे कि नहीं लिखे अब ऐसा नहीं कि एक लिखे फिर अंसर लिखे फिर उलटके मिला रहे हैं नहीं समझ मारा इस तरह से आप मेहनत करेंगे तब जाकर के धीरे धीरे सीखेंगे अभी तो जस्ट आज दूसरा ही कलास है चलिए नेक्स कलास में हम लोग कुछ और सीखेंगे इसको अभी नहीं बताएं कि नेक्स कलास में क्या बताने जारें क्यों सीथी राने देजें और इसी उम्मीद के साथ विदा लेते हैं कि आज कर दीन आपका अच्छा बीते और आने वाला कलास से और अच्छा बीते थेंक्यो